नमस्कार, मैं हूं ईशा भार्गव। स्वागत है आपका हमारी इस खास पेशकश में। तो यूपी के बलिया जिले से आज हादसे की सनसनीखेज घटना सामने आई, जहां मालदेपुर संगम घाट पर मुंडन संस्कार के लिए गंगा पर जा रही सवारियों से भरी नाव डूब गई और इस घटना में कई लोगों के डूबने की भी आशंका है। बताया जा रहा है कि नाव पर 35 से ज्यादा लोग सवार थे और स्थानीय नाविकों ने अब तक 12 से ज्यादा लोगों को बचा लिया है और अब तक 3 लोगों की मौत की खबर भी सामने आ रही है। फिलहाल अन्य की तलाश पुलिस कर रही है। वहीं घटना के बाद से इलाके में कोहराम मच गया है और घाट किनारे ग्रामीणों की भी भारी भीड़ उमड़ी हुई है। तो आपको बता दें, बलिया जिले से एक बड़ा हादसा सामने आया है, जहां पर एक नाव से भरे हुए लोगों की जो नाव है वो पलट गई है। आपको बता दें, मुंडन संस्कार में जा रही थी ये नाव। वही नाव पर करीब 35 लोग सवार थे, जिसके बाद ये नाव डूब गई। जिसके बाद से ही इलाके में कोहराम मच गया है और पुलिस जो लोग डूबे हैं उनकी तलाश में जुटी हुई है। वहीं अब 3 लोगों की मौत की भी खबर सामने आई है और 12 से ज्यादा लोगों को बचा लिया गया है। वहीं अभी पुलिस बाकी लोगों की तलाश में जुटी हुई है। पूरी घटना मालदेपुर संगम घाट पर बताई जा रही है, जहां पर मुंडन संस्कार के लिए गंगा पर जा रही सवारियों से भरी नाव डूब गई और इस घटना में कई लोग भी डूबे हैं। बताया जा रहा है कि करीबन 35 लोग जो थे वो इस नाव पर सवार थे, जिसमें 12 से ज्यादा लोगों को बचा लिया गया है, लेकिन 3 लोगों की मौत की भी खबर अब सामने आई है और जो लोग बाकी बचे हैं उनको अभी ढूंढा जा रहा है पुलिस की तरफ से। वहीं इसके बाद से अब पूरे इलाके में हड़कंप मच गया। आपको बता दें, कहीं ना कहीं जो नाव थी उसमें जो सवारियां थी वो ज्यादा होने के चलते ये हादसा हुआ है। आपको बता दें, नाव पे करीबन 35 लोग सवार थे, जिसके बाद ये हादसा हुआ और वहीं 13 लोगों को बचाया गया, लेकिन 3 लोग इस हादसे में मर गए। आपको बता दें, और बाकी बचे हुए लोगों का रेस्क्यू जारी है। कहीं ना कहीं बड़ी लापरवाही सामने आ रही है नाविकों की तरफ से, जहां 35 लोग एक नाव पर सवार थे। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ सागर जुड़ गए हैं। तो सागर, क्या कुछ है पूरा मामला?
देखिए, बलिया का पूरा मामला है जहां मालदेपुर थाना क्षेत्र पड़ता है। उसमें तकरीबन सुबह 8 से 9 बजे की बात है। यहाँ पर कुछ लोग हैं मुंडन संस्कार के लिए जा रहे थे गंगा नदी पार, तो वहां पर ये हादसा हो जाता है।
जी।
तकरीबन इसमें 4 लोगों की मौत हो जाती है और उसमें महिलाएं भी शामिल हैं। और कुल मिला के 25 से 30 लोग अभी भी फरार बताए जा रहे हैं, जो कि कहीं ना कहीं बहे जाने की आशंका बताई जा रही है। इसके बाद से लगातार प्रशासन जो है, SDRF की टीम है, NDRF की टीम है, लगातार वो वहाँ पे कार्य कर रही है और वहाँ पे जो गुमशुदा लोग हैं उन्हें ढूंढा भी जा रहा है। और कुल मिला के ये बता दिया जाए कि जो मुंडन संस्कार होता है, एक ओहार एक परंपरा होती है जो वहाँ पर हमेशा से चली आ रही है। ओहार परंपरा के तहत पुल होने के बावजूद भी ये लोग जो नाव से जाते हैं, नाव से गंगा नदी पार करते हैं और जिस गंगा नदी को पार करने के दौरान ये हादसा हो गया था। इसमें एक पीपा पुल भी बताया जा रहा है। पीपा पुल को पकड़ने के बाद ही कुछ लोग वहां पे बच सके हैं, जिसमें 4 लोगों की मौत हो गई है और 20 से 25 लोग अभी भी गायब बताया जा रहा है। फिलहाल बात बता दूं ईशा की तकरीबन 30 से 35 लोग एक नाव में सवार थे, क्योंकि इस नाव की जो क्षमता थी कुल मिला के अगर देखा जाए तो 20 से 25 लोगों की थी, लेकिन उससे तय मानक के अनुसार 30 से 35 लोग वहां पर बैठे थे, इस वजह से हादसा हुआ।
जी जी
कुल मिला के एक बहुत बड़ा हादसा बताया जा रहा है और सीएम योगी ने भी इस पूरे घटनाक्रम पर संज्ञान लिया है। जी
जी सागर, जैसा कि आपने बताया नाव की क्षमता 20 से 25 लोगों की थी, वहीं 35 लोग इस नाव पर सवार थे, तो कहीं ना कहीं बड़ी लापरवाही सामने आई है।
जी बिल्कुल, लापरवाही का मामला तो जाहिर सी बात है बनता ही बनता है, क्योंकि इससे पहले भी कई हादसे हो चुके हैं। चाहे वो लखनऊ की बात करूँ, लखनऊ में भी इससे पहले 1 से 2 महीने पहले इटौंजा क्षेत्र में हादसा हुआ था।
जी
वहाँ पर भी जो ट्रैक्टर ट्रॉली थी उसमें कई लोग ऐसे सवार थे, उसके बाद से ट्रक से हादसा हो गया, उसमें भी कई लोगों की जानें गई थी। और यह हादसा आज बलिया की बात करूँ, बलिया में भी कहीं ना कहीं लापरवाही को दर्शाता है। जाहिर सी बात है जब 20 से 25 लोगों की क्षमता है तो उसके बावजूद भी 30 से 35 लोग उस नाव में सवार हो रहे हैं।
जी
और कुल मिला के अगर प्रत्यक्षदर्शी की बात करें तो वहाँ पर एक पुलिस कर्मी ने भी उन्हें रोका था कि नाव में ना बैठिए, उसके बावजूद भी लोग वहाँ पर बैठे हैं और ये हादसा हुआ है।
जी तो सागर, आए दिन ऐसी लापरवाहियों की खबर सामने आती है, सरकार इस पे कोई सख्त रुख नहीं अपना रही।
जी जाहिर सी बात है, सीएम योगी ने भी इस पूरे घटनाक्रम का संज्ञान लिया और इससे पहले भी कई बार ऐसे शासनादेश जारी हो चुके हैं कि चाहे ट्रैक्टर ट्राली को लेकर हो, चाहे नाव संबंधी चीज़ों को लेकर हो, इससे पहले भी शासनादेश जारी हो चुके हैं। लेकिन उसके बावजूद भी जो कर्मी है जो लापरवाही को उजागर करते हैं, उसकी लगातार लापरवाही सामने देखने को मिलती है, चाहे वो एक नाव हादसा हो, क्योंकि देखिए नाव हादसा है कहीं मिला के अभी 4 लोगों की जान गई है, 4 लोगों की पुष्टि होती है, क्योंकि वहाँ पर डीएम भी पहुँचे हैं और वहाँ के जो एसपी वो भी पहुँचे हैं और तमाम जो SDRF और NDRF की टीम है वो भी वहाँ पहुँची, लगातार बचाव कार्य में जुटी है।
जी
इसके बावजूद भी अभी जो गुमशुदा लोग हैं, कम से कम 20 से 25 लोग बताए जा रहे हैं, उनके कोई सुध नहीं है। फिलहाल अभी उनको लगातार खोजा जा रहा है, उनकी खोजबीन में टीमें लगी हुई हैं।
तो सागर, जो 3 लोगों की मौत की खबर सामने आई है, तो क्या उन्हें कोई मुआवजे को लेकर कहीं कुछ निर्देश दिए गए हैं?
जी देखिए, फिलहाल अभी तक ऐसा कोई शासन की तरफ से कोई आदेश पारित नहीं हुआ है कि जो मृतक हैं उनको कुछ बचाव राशि दी जाए या फिर राहत कोष के सिलसिले में कुछ दिया जाए। फिलहाल अभी तक जो प्रशासन है, सीएम योगी हैं, उन्होंने संज्ञान लेते हुए जो भी प्रशासन है उनको आदेश दिए हैं कि जो भी घायल लोग हैं उनका इलाज बहुत बेहतर तरीके से किया जाए। फिलहाल जो भी वहाँ से जो निकाले गए लोग हैं उन्हें अस्पताल पहुँचा दिया गया है और लगातार प्रशासन और शासन की टीम इन पर संज्ञान ले रही है और पूरी तरह से देखरेख में है। जी
जी तो सागर, जो बाकी बचे हुए लोग हैं उनके रेस्क्यू के लिए क्या कुछ कर रही है प्रशासन?
देखिए, बता दूं ईशा कि देखिए जो बाकी बचे लोग हैं उन्हें लगातार खोजा जा रहा है, क्योंकि वहां पर एसडीआरएफ की टीम भी है, एनडीआरएफ की टीम भी है और तमाम जो शासन प्रशासन के जो मुहैया बल हैं उन्हें वहां पर तैनात कर दिया गया है और लगातार उनकी खोजबीन जारी है। फिलहाल मुझे लगता है कि शायद बहुत ही जल्दी जो भी गुमशुदा लोग हुए हैं वहां पर उनकी बहुत जल्दी तलाश कर ली जाएगी और उन्हें एक राहत के तौर पर अस्पताल पहुंचाया जाएगा और उन्हें बहुत बेहतर इलाज संभव कराया जाएगा। जी।
जी बिल्कुल, इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए धन्यवाद सागर। 25 लोगों की जगह 35 लोग इस नाव पर सवार थे, आपको बता दें। वहीं 35 लोगों के सवार होने के चलते यह हादसा सामने आया है। वहीं उत्तर प्रदेश के बाहुबली मुख्तार अंसारी की आज वाराणसी के एमपी एमएलए कोर्ट में वर्चुअल पेशी होगी। बताया जा रहा है कि 31 साल पुराने अवधेश राय हत्याकांड मामले में आज कोर्ट में सुनवाई होनी है। दरअसल अवधेश राय कांग्रेस नेता अजय राय के भाई थे और उनकी हत्या मामले में, जिसमें मुख्तार अंसारी समेत कई लोगों को आरोपी बनाया गया था, इसी केस में अभियोजन पक्ष आज कोर्ट में लिखित जवाब दाखिल करेगी। वहीं इस मामले में सुनवाई लगभग पूरी हो चुकी है और कोर्ट जल्द ही फैसला सुना सकता है। तो आपको बता दें, अब मुख्तार अंसारी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। वहीं अवधेश हत्याकांड को लेकर अब कोर्ट फैसला सुना सकती है, जिसको लेकर अब मुख्तार अंसारी की मुश्किलें बढ़ सकती हैं। इसी केस में अभियोजन पक्ष आज कोर्ट में लिखित जवाब दाखिल करेगा। वहीं इस मामले में सुनवाई लगभग अब पूरी हो चुकी है और जो कोर्ट है वो जल्द ही इस मामले में अपना फैसला दे सकता है। आपको बता दें, इस समय मुख्तार अंसारी कई मामलों में घिरे हुए हैं, कई जो आरोप है उनके ऊपर है। वहीं अब नया मामला सामने आया है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ मोहम्मद कलीम जुड़ चुके हैं। तो कलीम, क्या कुछ फैसला दे सकती है कोर्ट इस मामले पे?
देखिए, जिस तरीके से 31 साल पुराना मामला यानी कि अवधेश हत्याकांड, अवधेश राय हत्याकांड मामले में जिस तरीके से मुख्तार अंसारी समेत कई और लोगों को आरोपी बनाया गया था, इस मामले में आज सुनवाई होनी है और बताया यह भी जा रहा है कि आज इस मामले में फैसला भी आएगा, क्योंकि जिस तरीके से इससे पहले जो कई मामले हुए थे उनमें सुनवाई हुई थी, गैंगस्टर का जो मामला हुआ था उसमें सुनवाई हुई थी, लेकिन उसके साथ ही जो 31 साल पुराना मामला अवधेश हत्याकांड है, इस मामले में भी सुनवाई पूरी हो चुकी है और इसका फैसला भी बताया जा रहा है सुरक्षित रखा गया।
जी
और इस मामले में आज जो फैसला सुनाया जाएगा वो 12 बजे जिस तरीके से वर्चुअली मुख्तार अंसारी की पेशी होनी थी, तो पेशी के दौरान जो अहम फैसला आएगा वो बड़ा फैसला होगा, क्योंकि आपको याद होगा जैसे कि इससे पहले गैंगस्टर मामले में जो सुनवाई हुई थी, इस मामले का फैसला सुरक्षित रखा गया और 13 जून को इस मामले में भी फैसला सुनाया जाना है। तो कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि मुख्तार अंसारी के जो पुराने मामले थे, चाहे फिर वो गैंगस्टर के हों या फिर माफियाओं से जुड़े हुए अन्य मामले, उन सभी मामलों का अब लगातार जो है इसमें सुनवाई करके उनको सजा भी सुनाई जा रही है। फिलहाल जिस तरीके से आज अवधेश हत्याकांड यानी कि कांग्रेस के जो नेता हैं उनके जो भाई भी हैं, क्योंकि इस मामले में मुख्तार समेत जो और भी आरोपी हैं उनका भी फैसला आना है कि देखना ये होगा कि आखिर इस मामले में कौन दोषी करार होता है, कौन दोष मुक्त किया जाता है, क्योंकि फिलहाल मुख्तार अंसारी की मुश्किलों की बात की जाए तो लगातार उनकी मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं, कम होने का नाम नहीं ले रही।
जी
और इसके साथ ही मुख्तार अंसारी के जो परिवार के लोग हैं, चाहे उनके बेटों की बात करें तो उनकी भी मुश्किलें लगातार बढ़ रही हैं, क्योंकि जैसा कि आपको मालूम है अभी पिछले ही मामले में मुख्तार अंसारी का जो छोटा बेटा उमर अंसारी है उसके खिलाफ भी गैर जमानती वारंट जारी हुआ था, लेकिन उस मामले में भी अभी तक वो फरार है और उसकी मामले में भी 2 जून की तारीख मुहर्रर की गई थी, क्योंकि उस दिन 2 जून को उमर को गिरफ्तार करके कोर्ट में पेश किया जाना था।
जी
फिलहाल बेटों समेत जो पिता है मुख्तार अंसारी, उनकी भी मुश्किलें कम नहीं हो रही, लेकिन जो आज फैसला है वो अहम फैसला होगा मुख्तार अंसारी के करियर से जुड़ा हुआ, क्योंकि लगातार जो बात की जाए, क्योंकि जिस तरीके से इनके मामलों में सुनवाई हो रही है तो उन मामलों की सुनवाई लगातार अब जारी है और फिलहाल 12 बजे बज चुका है और 12 बजे ये जो है जिस तरीके से सुनवाई है मुख्तार अंसारी की पेशी भी होगी, लेकिन पेशी के दौरान क्या कुछ फैसला आएगा इस पर अहम बात होगी, क्योंकि जो फैसला है वो एक बड़ा फैसला भी हो सकता है।
जी। तो कलीम, जैसा कि आपने कहा कि मुख्तार अंसारी की मुश्किलें बढ़ती जा रही हैं, तो और कौन से ऐसे मामले हैं जिसमें मुख्तार अंसारी को लेकर अभी फैसला आना बाकी है?
देखिए, जिस तरीके से अभी हमने जैसा कि एक बात कही, गैंगस्टर का मामला है जिसमें सुनवाई पूरी हुई है, वो 13 जून को सुनाया जाना है। आज जो फैसला है इसमें भी सुनाया जाना है। इसके साथ ही मनी लॉन्ड्रिंग की बात की जाए उसमें भी अभी फैसला आना बाकी है। इसके साथ ही जो एम्बुलेंस मामले एक ही बात की जाए, जो बाराबंकी का मामला, उसमें भी अभी फैसला आना बाकी है। ऐसे कई मामले हैं मुख्तार अंसारी से जुड़े हुए जिनमें अभी तक जो है फैसला नहीं आया है और अभी सजा नहीं हुई है, क्योंकि कई मामलों में बताया जा रहा है कि सजा मुक्त भी हो सकता है, क्योंकि अभी तक केवल एक फैसला आया है जिसमें 10 साल की सजा और 5 लाख का जुर्माना लगाया गया। इसके साथ ही जो और मामले हैं अभी उन मामलों में भी सजा सजा और जुर्माने की जो बात है, आखिर उसमें क्या कुछ लगाया जाएगा, क्या कुछ सजा सुनाई जाएगी, ये एक बड़ी बात रहेगी। फिलहाल आज का फैसला जो आना है उस पर सभी की निगाहें भी बनी, क्योंकि कोर्ट का जो फैसला आएगा उसके बाद ही मुख्तार की मुश्किलों में कहा जा सकता है कि मुश्किलें बढ़ेंगी या फिर उन्हें राहत मिलेगी। फिलहाल अंदेशा तो यही है कि लगातार मुश्किलें जिस तरीके से बढ़ रही हैं तो इसमें भी एक बड़ी सजा जो है सुनाई जा सकती है या फिर जुर्माना भी लगाया जा सकता है। लेकिन फिलहाल अब कोर्ट इस मामले में क्या कुछ जवाब देगा या क्या कुछ फैसला देगा, उस पर सभी की निगाहें टिकी है और उसके बाद ही कुछ कहा जा सकता है।
जी बिल्कुल कलीम, जैसा कि आपने कहा आज कोर्ट कोई बड़ा फैसला दे सकती है मुख्तार अंसारी के केस को लेकर। इस खबर पर जुड़ने के लिए धन्यवाद कलीम। मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही है। वही कई मुकदमों को में मुख्तार अंसारी को लेकर फैसला आना बाकी है। वही अब अवधेश राय हत्याकांड को लेकर आज सुनवाई होनी है, जिसमें मुख्तार अंसारी की अब मुश्किलें बढ़ सकती है। कोई बड़ा फैसला हाईकोर्ट मुख्तार अंसारी को लेकर ले सकती है। क्या कुछ फैसला ले सकती है मुख्तार अंसारी को लेकर जो कोर्ट है वो अब देखने वाली बात होगी। आज इस मामले में मुख्तार अंसारी को लेकर आज बड़ा फैसला आ सकता है। बता दें कि ऐसे ही कई सारे मामले हैं जिसको लेकर मुख्तार अंसारी को पर केस चल रहा है। वहीं प्रदेश में अवैध रूप से चल रहे 4000 से अधिक मदरसों पर कानूनी कार्रवाई होनी है। पिछले साल सर्वे में 8441 ऐसे जो मदरसे थे जिन पे कार्रवाई होनी थी। और आपको बता दें अब इस पर सरकार सिकंजा कसने की तैयारी कर रही है। वहीं विदेशी फंडिंग वाले मदरसों पर अब कानूनी कार्रवाई हो सकती है और 4000 से ज्यादा गैर मान्यता प्राप्त मदरसों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की तैयारी है। बताया जा रहा है कि इन मदरसों में विदेशी फंडिंग हो रही है। वहीं मदरसा बोर्ड की परीक्षाएं समाप्त होने के बाद ये कार्रवाई करने की बात कही जा रही है। इस बाबत अल्पसंख्यक कल्याण विभाग अधिकारियों का पुलिस के आला अधिकारियों के साथ भी मंथन हो चुका है। साथ ही प्रदेश सरकार ने पिछले साल प्रदेश में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों का सर्वे कराया था, जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में बैठक हुई थी। वहीं अब देखने वाली बात यह है कि इसमें क्या कुछ फैसला लेगी कोर्ट। आपको बता दें 4000 से अधिक ऐसे मदरसे हैं जिस पर अब कानूनी कार्रवाई होनी है। अब आए दिन ऐसे मामले आते रहते हैं। वहीं अब कोर्ट इसको लेकर अपना फैसला सुनाएगी। ऐसे 4000 मदरसे हैं जिसको लेकर अब कानूनी कार्रवाई होनी है। बताया जा रहा है कि विदेशी फंडिंग को लेकर अब जो ये मामला है सामने आया है, जिसमें अब जो कानून है वो कार्रवाई करेगा। साथ ही प्रदेश अध्यक्ष जो है उन्होंने पिछली बार भी कहा था कि इसको लेकर अब कार्रवाई होगी। इस बाबत अल्पसंख्यक कल्याण विभाग जो है वो अब कार्रवाई करेगा।
पिछले साल भी सर्वे में कई ऐसे मदरसा थे जो विदेशी फंडिंग से चल रहे थे, निकले थे सर्वे में। पिछले साल सर्वे में 8,441 मदरसे ऐसे थे जो अवैध पाए गए थे, जिन्हें विदेशी फंडिंग मिल रही थी। वहीं अब ऐसे मदरसों पर जो कानूनी कार्रवाई करने की तैयारी की जा रही है। अब ऐसे मदरसों पर कानून का हंटर चलने वाला है। आपको बता दें, विदेशी फंडिंग वाले मदरसों पर अब कानूनी कार्रवाई होगी। आपको बता दें, प्रदेश सरकार ने पिछले साल प्रदेश में गैर मान्यता प्राप्त मदरसों का सर्वे कराया था, जिसमें मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की अध्यक्षता में बैठक हुई थी और सर्वे में 8,441 ऐसे मदरसे पाए गए थे जो अवैध थे। अब उन अवैध मदरसों पर कानूनी कार्रवाई होने की तैयारी है। इस बाबत अल्पसंख्यक कल्याण विभाग अधिकारियों का पुलिस के आला अधिकारियों के साथ भी मंथन हो चुका है। अब इसको लेकर जो अल्पसंख्यक विभाग है उसने पुलिस के साथ बैठकर अब मंथन किया है और वहीं अब इसको लेकर फैसला आना है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ कलीम जुड़ चुके हैं। तो कलीम, 4000 से अधिक मदरसों पर को अब अवैध बताया गया है, क्या कुछ अब कार्रवाई कर सकती है पुलिस इन पर?
देखिए, जिस तरीके से वक्फ बोर्ड के द्वारा जो है लगातार इस मामले में कहा जा रहा था कि जिस तरीके से अवैध मदरसे हैं और उनमें कट्टरपंथी फैलाई जा रही है, उसको लेकर के उसका सर्वे कराया जाए और जो मदरसे अवैध रूप से चल रहे हैं उनमें विदेशी फंडिंग की जो बात सामने आ रही थी, उन विदेशी फंडिंग को बंद करते हुए उन पर कार्रवाई की बात कही जा रही थी। फिलहाल इस सर्वे के बीच जो अब बात सामने आई है, जो 4000 मदरसों की बात है सामने कि वो पूरी तरीके से अवैध रूप से चल रहे हैं और उनसे विदेशी फंडिंग की जो बात आ रही थी, विदेशी फंडिंग हो रही है और इसके बीच कहीं ना कहीं कट्टरपंथी फैलाने का भी जो बात आ रही थी वो कट्टरपंथी फैलाई जा रही है। इस पर अंकुश लगाने के लिए अब जो कार्रवाई की बात है वो उस पर लगातार जो है पुलिस निगरानी कर रही है और निगरानी करने के साथ साथ जो फंडिंग को लेकर के लगातार अभियान चल रहा था, फिर उसमें बात एक अभियान की जाए जिस तरीके से एटीएस भी लगातार मदरसों पर निगाह रखे हुए थे कि उन पर जो आरोप थे विदेशी फंडिंग के कारण जो कट्टरपंथी का एक जो बात सामने आ रही थी, कट्टरपंथी के द्वारा जो एक हिंसा फैलाने की जो बात आई थी, क्योंकि कट्टरपंथी और पीएफआई दोनों एक दूसरे से कनेक्ट किए जा रहे थे मामले, तो कहीं ना कहीं ये कहा जा रहा था कि जो कट्टरपंथी है वो कहीं ना कहीं पीएफआई से पूरा मामला जुड़ रहा था। उसको लेकर के अब विशेष निगाह रखी जा रही है कि किसी तरीके की कोई ऐसी भी स्थिति ना की जाए जिससे कि एक माहौल खराब है, क्योंकि जो तरीके से अभी पीएफआई के लोग गिरफ्तार हुए थे उनमें बताया जा रहा था कि कई लोग ऐसे अवैध मदरसों से भी जुड़े हुए थे जहां पर युवाओं को भड़काने का काम कर रहे थे और एक तरह से दहशत फैलाने की पूरी तैयारी कर रहे थे। इससे जिस तरीके से नेटवर्क तोड़ा गया था उसके बाद से मदरसों को चिन्हित भी किया गया है और अल्पसंख्यक की ओर से उन मदरसों पर निगाह रखने की बात भी कही जा रही है। लेकिन अब कहा यह जा रहा है कि कहीं ना कहीं ये जो अवैध रूप से मदरसे चल रहे थे और विदेशी फंडिंग में इन सभी नेटवर्कों को तोड़ते हुए उन अवैध मदरसों पर कार्रवाई भी अब की जाने की सुनिश्चित की जाएगी।
आपने कहा कि इन मदरसों में कहीं ना कहीं युवाओं को भटकाने का काम चल रहा है।
देखिए, बात साफ है क्योंकि जिस तरीके से अभी गिरफ्तारियां हुई थी तो गिरफ्तारी में ये कहा गया था कि अल्प जो अवैध रूप से जो मदरसे चल रहे हैं उनमें जो है जिस तरीके से युवाओं को लगातार ट्रेनिंग दी जा रही थी, उनको भड़काने का काम किया जा रहा था, उन्हीं चीजों को लेकर के एक अभियान शुरू हुआ था। उन्हीं अभियानों के तहत उन मदरसों को भी चिन्हित किया जा रहा था जहां पर इस तरीके एक ट्रेनिंग देकर के युवाओं को एक अलग दिशा दी जा रही थी कि किस तरीके से कट्टरपंथी फैलानी है, किस तरीके से माहौल को बिगाड़ना है। उन सभी चीजों को लेकर के अब अवैध मदरसों की जो चिन्हित किया गया उस पर भी अब कार्रवाई की बात कही जा रही है। तो फिलहाल कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि जिस तरीके से पुलिस अब इन सभी मामलों पर निगाह बनाए हुए है तो कहीं अब इसमें जो कट्टरपंथी की बात सामने आएगी या फिर जो अवैध रूप से मदरसे हैं जिनमें शिक्षाओं की जो बात सामने आई, जो परीक्षाएं दी जाएगी उनको भी समाप्त करने की बात सामने आई, तो कहीं ना कहीं ये कहा जा सकता है कि अब इस मामले में एक बड़ा अंकुश भी लगेगा और इन अवैध रूप से जो चल रहे हैं मदरसे उन पर भी कार्रवाई होगी।
कहीं ना कहीं इस कार्रवाई के बाद कई बड़े खुलासे भी हो सकते हैं, कई ऐसी चीजें निकल कर आ सकती है जिसके बारे में प्रशासन अभी बेखबर थी।
जी हाँ, बिल्कुल कहा जा सकता है कि जिस तरीके से जो कार्रवाइयाँ हो रही उन कार्रवाई में कई ऐसे खुलासे भी हो सकते हैं, क्योंकि अभी तक जो कुछ लोग फरार हैं उस मामले से जुड़े हुए जो अभी तक एटीएस की गिरफ्तारियां हो रही थी, क्योंकि उन एटीएस की कार्रवाई में ये भी बात कही गई थी कि जिस तरीके से अवैध मदरसों को लेकर के वक्फ बोर्ड की तरफ से, अल्पसंख्यक बोर्ड की तरफ से लगातार कार्रवाई की बात की जाती है, उन मदरसों को सर्वे करने की बात की जा रही थी जहां से पूरा नेटवर्क संचालित होता है। फिलहाल जिस तरीके से कहा यह भी जा सकता है कि ये जिस तरीके से अब विशेष निगाह रखी गई है तो इसमें कहीं ना कहीं एक बड़ी कार्रवाई के साथ साथ कई खुलासे भी हो सकते हैं कि इन अवैध मदरसों के पीछे आखिर क्या कुछ वजह थी, क्या कुछ कारण था, क्या युवाओं को भड़काने का काम था, किस तरीके से एक कट्टरपंथी फैलाने का काम था, या फिर जो माहौल बिगाड़ने की साजिश की बात की जाए तो उन साजिशों का खुलासा होगा। फिलहाल कई इसके पीछे राज भी खुल सकते हैं।
तो अब क्या कुछ इस कार्रवाई में निकल कर आता है ये देखने वाली बात होगी। इस खबर पर जुड़ने के लिए धन्यवाद कलें। तो आपको बता दें 4000 से अधिक ऐसे मदरसे हैं जिन पर अब कानूनी कार्रवाई होनी है। वही अब इस कानूनी कार्रवाई में क्या कुछ निकल कर आता है, क्या कुछ बड़े खुलासे होंगे, क्या कुछ ऐसी चीजें हैं जो कानून की नजरों से छुपी हुई थी, वो अब देखने वाली बात होगी। निकाय चुनाव में हार के बाद बसपा सुप्रीमो मायावती ने आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारियां तेज कर दी और बसपा मुखिया अब पार्टी को नए सिरे से मजबूत करने में जुटी है, जिसके लिए उन्होंने बूथ सक्रिय करने के साथ कमेटियों में बदलाव के निर्देश दिए। बताया जा रहा है कि यूपी नगर निकाय चुनाव में विपक्ष को तगड़ा झटका लगा, जहां भाजपा ने सभी नगर निगम के 17 सीटों पर जीत का परचम लहराया है और इस चुनाव के परिणामों को आगामी लोकसभा चुनाव के लिए सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा है। वहीं बसपा मुखिया मायावती ने हार के बाद चिंतन किया है और मायावती अब पार्टी में बड़े बदलाव की तैयारी में है। तो आपको बता दें, बसपा अब अपनी बूथ कमेटियों में बड़े बदलाव कर सकती है, जिसे अब लोकसभा चुनावों की एक तरह से तैयारी माना जा रहा है। हर पार्टी अपने पार्टी में एक बड़े बदलाव को देख रही है। वही इसी और अब जो बसपा है, बसपा भी अपनी पार्टी में बूथ कमेटियों को लेकर अब बड़ा बदलाव करने जा रही है। इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ सुहानी जुड़ चुकी है। तो सुहानी, क्या कुछ बड़े बदलाव देखे जा सकते हैं बसपा में अब?
निकाय चुनाव में हार के बाद तो बसपा सुप्रीमो मायावती ने आगामी लोकसभा चुनाव की तैयारी में तेज कर दी है। वहीं बता दें सभी पार्टियां, सिर्फ बसपा ही नहीं, बीजेपी से लेकर सपा, जितनी भी पार्टियां, आम आदमी पार्टी, सभी अपनी अपनी तैयारियों में जुट गई है और उसको लेकर काफी सक्रिय दिख रही है। उसके बता दें कि उन्होंने बूथ सक्रिय करने के लिए साथ ही कमेटियों में बदलाव देने के भी मायावती ने निर्देश दिए हैं। उसका साफ तौर पर कहना है कि जो काम करने वाले हैं उनको अपनी पार्टियों में रखें और जो काम नहीं करे वहां बाहर का रास्ता दिखाए। वही बता दें कि सिर्फ सलाहराऊ जो है उनकी नई टीम तैयार करने पर जोर दिए है। वही निकाय चुनाव में बीएसपी जो है जो उनको तगड़ा झटका मिला है, इसकी वजह से वो ज्यादा इसे लेकर अपने निकाय चुनाव के तैयारी में जद्दोजहद में लग गई है और अपनी पार्टी में काफी बदलाव कर रही है और नई टीम के लिए भी तैयारी में जो वही भाजपा जो है नगर निगम में 17 सीटों पर जो जीत का परचम लहराया है, तो कहीं ना कहीं इसे जो अन्य विपक्ष पार्टियां और कहीं ना कहीं इसे उनको एक झटका सा लगा है और इसी को लेकर वो निकाय चुनाव में जो बहुत कम उनको सीटें मिली है, इसे लेकर कहीं ना कहीं वो इसे निराश है और इसको लेकर तैयारी में जुटी है। और बता दिया आपको कि निकाय चुनाव कहीं ना कहीं लोकसभा चुनाव के एक सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा था और अगर इसमें बसपा को, मायावती को दिख रहा है कि इसमें बहुत ज्यादा हम कम सीटें मिली, जिसे लेकर मायावती बहुत ज्यादा चिंतित दिख रही है और अपने पार्टी में बड़े बदलाव की तैयारियों में वो जुट गई है।
जी जी जी
तो कहा जा रहा है कि इस बार बसपा जो है दलित मुस्लिम समीकरणों पर भी चुनाव लड़ा था, लेकिन इसमें कोई फायदा नहीं दिखा।
जी
वही महापौर पद के लिए मायावती ने 17 में से 11 मुस्लिम प्रत्याशियों को उतारे थे और जिसमें से एक भी सीट जीत में नहीं मिली थी, लेकिन 4 स्थान पर दूसरे नंबर पर बसपा रही है। अब वही बसपा के लोकसभा चुनाव में अपना दम दिखाने के लिए खोई हुई जो उनकी जमीनी सियासत है वो वापस लाने के लिए नई रणनीति जो है वो तैयार कर रही है।
जी जी तो सुहानी, कहीं ना कहीं सभी पार्टियां अब 2024 को लेकर तैयारियों में जुट चुकी है।
जी सर।
सभी पार्टियां अपनी कार्यप्रणाली में कहीं ना कहीं बदलाव करती हुई नजर आ रही है।
जी आपको बता दें कि वही जो निकाय चुनाव हुआ है जिसमें जितनी भी पार्टियां थी इसमें कहीं ना कहीं भाजपा के अलावा जो सभी पार्टियों से कहीं कम ही वोट मिले हैं। और ये जो निकाय चुनाव था सभी पार्टी जो बहुत जोर शोर से इसकी तैयारी की थी, दौरे किए थे, जनता से मुलाकात किए थे, जनसंपर्क किए थे, लेकिन उसका देखने को नहीं मिला।
जी
अभी देखी होंगी कि इसमें बहुत सारे कम वोट मिले थे, 35% तक तो इसमें मतदान हुआ था। तो कहीं ना कहीं जो जितने भी विपक्ष पार्टी है उनको इससे धक्का लगा है। वो चिंतित भी है कि अगर लोकसभा चुनाव के लिए निकाय चुनाव जो है उनके लिए सेमीफाइनल माना जा रहा था, तो अगर इतना कम वोट आया है तो लोकसभा चुनाव में क्या होगा। इसीलिए एक चुनाव खत्म होते ही अब सभी पार्टियां जो लोकसभा चुनाव के लिए पूरी तरह से जुट गई है और इसके लिए वो जनसंपर्क कर रही है, रैलियां कर रही हैं।
जी बिल्कुल। जी
भाजपा भी अपना जनसंपर्क 1 मई से अब करने जा रहे हैं, वही सपा भी कर रही है, आरएलडी भी कर रहे हैं। जो तमाम जितनी भी विपक्ष पार्टियां हैं सभी इस निकाय लोकसभा चुनाव के लिए तैयारियों में पूरी तरह से जुट गई है और अपनी चुनाव की पूरी तरह से तैयारी कर रही है।
जी जी बिल्कुल, धन्यवाद इस खबर पर जुड़ने के लिए सुहानी।
जी सर।
वहीं प्रधानमंत्री narendramodi जापान के बाद पापुआ न्यू गिनी पहुंचे, जहां पापुआ न्यू गिनी के प्रधानमंत्री जेम्स मारापे ने एयरपोर्ट पर पीएम मोदी का पैर छूकर स्वागत किया। इसके बाद पीएम मोदी ने जेम्स मारापे को गले लगा लिया। इसके साथ ही PMO Papua New Guinea पहुंचने वाले भारत के प्रथम प्रधानमंत्री बन गए हैं। बताया जा रहा है कि उनसे पहले किसी भी भारतीय प्रधानमंत्री ने पापुआ न्यू गिनी की यात्रा नहीं की। वहीं पीएम मोदी को पापुआ न्यू गिनी के पोर्ट मोरेस्बी पर गार्ड ऑफ ऑनर देकर स्वागत किया गया। साथ ही पीएम मोदी ने पापुआ न्यू गिनी में भारतीय समुदाय के लोगों के साथ मुलाकात भी की। वहीं इस खबर पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ सुहानी जुड़ चुकी है। तो सुहानी, इस दौरे का भारतीय अर्थव्यवस्था, भारतीय व्यवस्था को लेकर क्या असर पड़ सकता है?
ठीक है, आपको बता दें कि प्रधानमंत्री मोदी जो है 3 देशों के अपने दौरे पर दूसरे चरण में रविवार को जो कल्याणी पपुआ न्यू गिनी पहुंचे थे, जहां पे पापुआ न्यू गिनी में प्रधानमंत्री जेम्स मरापे जो है हवाई अड्डे पर प्रधानमंत्री मोदी का भव्य स्वागत किया। उन्होंने पूरी तरह से सम्मान के साथ ये मोदी के पैर छुए। यही बता दें कि पूरी तरह से वायरल हो रहा है एक वीडियो, क्योंकि प्रधानमंत्री का पैर छूकर उन्होंने भव्य तरीके से उनका स्वागत किया। आपको बता दें, जापान के G7 में शिखर सम्मेलन में शामिल होने के बाद प्रधानमंत्री मोदी जो पपुआ न्यू गिनी एयरपोर्ट पहुंचे तो वहां के प्रधानमंत्री उनके खास करके उनका स्वागत किया, अपने जो रीति रिवाज उनके सांस्कृतिक रीति रिवाज है उसके साथ उन्होंने स्वागत किया। वही आपको बता दें कि सबसे बड़ी बात ये हुई कि पपुआ न्यू गिनी ने पीएम मोदी की अपनी पुरानी जो परंपरा था उसे तोड़कर उन्हें भव्य स्वागत किया। दरअसल कहा जाता है कि पपुआ न्यू गिनी में सूर्यास्त के बाद किसी का भी स्वागत नहीं किया जाता है, लेकिन जेम्स मरापे ने ये काम किया, उन्हें पैर छूकर उनका भव्य स्वागत किया, जिसे लेकर पूरे देश में इस चीज का चर्चा हो रहा है। वही बता दें कि जेम्स मरापे ने उनके पपुआ न्यू गिनी प्रधानमंत्री जो पीएनए पार्टी राजनीतिक दल से हैं और साफ तौर पे कहा जा रहा है कि कहीं ना कहीं प्रधानमंत्री मोदी के लिए बहुत बड़ी चीज है कि उनका पैर छूकर उनका स्वागत किया गया। और ये सब में ये कहा जा रहा है कि जो प्रधानमंत्री, पहले प्रधानमंत्री narendramodi है जो कि पापुआ न्यू गिनी पहुंचे हैं, तो इसे लेकर कहीं ना कहीं जो बैठकें हो रही है वो हमारे देश के लिए, अर्थव्यवस्था के लिए काफी से प्रभाव पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे सभी देश के जो प्रधानमंत्री, जो राष्ट्रपति थे वो वहाँ पे बैठे और बातचीत हुआ। इसे लेकर कहीं ना कहीं कहा जा रहा है कि एक सकारात्मक जो हमारे देश के लिए बढ़ सकता है, हमारी अर्थव्यवस्था पे बढ़ सकता है। तो साफ पर कहा जा रहा है कि हमारे बीच में व्यापार, तकनीकी और हेल्थ केयर, जलवायु परिवर्तन मुद्दों के लेकर इस पर चर्चा हुई है, तो इन सभी चीजों में काफी बदलाव आ सकता है।
जी जी, तो सुहानी, जैसे कि हम तस्वीरों में देख सकते हैं, पापुआ न्यू गिनी में मोदी का गर्मजोशी से स्वागत किया गया, तो कहीं ना कहीं विदेशों में जो भारत है, भारत का डंका बजता हुआ नजर आ रहा है।
जी सर। जी, ऐसा वही बता रहे हैं आपको कि कहीं ना कहीं आज ही का बात नहीं है, लेकिन प्रधानमंत्री मोदी जब भी विदेशी दौरे पे रहते हैं उनका भव्य स्वागत किया जाता है। वहाँ के लोग जो है उन्हें मिलने के लिए बेताब रहते हैं, उनसे मिलने के लिए पहले से ही, जैसे कि हमारे भारत देश में जैसे कहीं क्षेत्रों में जाते हैं उनसे लाई लग, वैसे ही उनको विदेशों में भी देखा जाता है। तो उनकी लोकप्रियता सिर्फ भारत देश में ही नहीं, विदेशों में ही भी है। आप खुद देख सकती हैं कि कहा जाता है कि प्रधानमंत्री मोदी जो सबसे नंबर 1 पे आते हैं अपनी लोकप्रियता में, उनकी बातों से, उनके सभी कहीं भी देश विदेश में जाए, कहीं भी जाते हैं, उनसे छोटे बच्चे भी उनके बड़े बड़े उनके फैन हैं और वो हमेशा उनसे मिलने के लिए बेताब रहते हैं। तो कहा जाता है कि मोदी का जो लोकप्रियता है वो बढ़ता ही जा रहा है, क्योंकि पहले प्रधानमंत्री मोदी है जिसे जो है बाइडन हो चाहे अन्य जो प्रधानमंत्री मोदी है वो उनसे अपने बुलाते हैं, उन्हें अपने जो व्हाइट हाउस है उसमें भी उन्होंने अपने डिनर पे उनको निमंत्रण दिया था। तो ऐसे तमाम जो प्रधानमंत्री जो है वो विदेश के जो मोदी को इनवाइट करते हैं और उनसे अपने रीति रिवाज हो या चाहे जिसे उन्हें रूबरू कराते हैं, वहाँ के लोग उनसे मिलने के लिए बेताब रहते हैं।
जी
तो ये खास तौर पर देखा जाता है कि मोदी जी का जो ये लोकप्रियता है वो कहीं ना कहीं भी बढ़ता ही जा रहा है और इससे काफी हमारे देश के लिए भी, अर्थव्यवस्था पे भी, जो जब वो मिलने जाते हैं दौरे पे तो उन्हें अपनी संस्कृति के भी लोगों से रूबरू कराते हैं और खास तौर पे देश के लिए भी बहुत ज्यादा इससे फायदा मिलता है।
जी बिल्कुल जी
जी मोदी जी।
जी बिल्कुल सुहानी, तो इसका कहीं ना कहीं बहुत बड़ा असर पड़ सकता है भारतीय व्यवस्था पर। इस खबर पर जुड़ने के लिए धन्यवाद सुहानी। शहर शहर खबर खबर में बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV. नमस्कार।
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं prime TV, सच साहस सरोकार।